Telecom regulatory authority TRAI ने भारत में facebook के प्रयासों को बड़ा झटका दिया है। TRAI ने मोबाइल ऑपरेटर कंपनियों पर अलग अलग डेटा इस्तेमाल के लिए अलग अलग टैरिफ की पेशकश कर पाबंदी लगा दी है। केंद्र सरकार ने net neutrality के पक्ष में अपना फैसला दिया है। TRAI ने इसका ऐलान करते हुए कहा कि अलग अलग डेटा इस्तेमाल के लिए अलग अलग कीमतें नहीं देनी होंगी। Facebook के फ्री इंटरनेट बेसिक अभियान को इस फैसले के बाद बड़ा झटका लगा है। अलग अलग कीमत वसूलने पर टेलीकॉम कंपनियों पर पचास हजार रुपए का जुर्माना लगाया जा सकता है। कंपनियों ने उपभोक्ताओं को खास ऑफर देने की बात कही थी। TRAI की इस रोक के बाद ये मामला फंस गया है। Facebook के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग ने free basics स्कीम में कहा गया था कि इसके जरिए ग्रामीण भारत के लाखों लोगों को मुफ्त में इंटरनेट दिया जाएगा। टेलीकॉम रेगुलेटरी ने सर्कुलर जारी कर कहा कि मोबाइल कंपनियां अब उपभोक्ता से किसी भी तरह का करार नहीं कर सकती हैं और न ही अलग सुविधा के लिए कीमत की शर्त ही लगा सकती हैं। free basics योजना चंद वेबसाइटों को निःशुल्क पहुंच की सुविधा देता है। इन मुफ्त वेबसाइटों में कुछ स्थानीय समाचार और मौसम अनुमान, बीबीसी, विकीपीडिया और कुछ हेल्थ साइटें शामिल थीं। Facebook के मुखिया मार्क जुकरबर्ग ने free basics को लेकर व्यापक अभियान चलाया था और सोशल मीडिया यूजर्स ने इसके समर्थन में TRAI से अपील करने के लिए कहा था। Net neutrality को लेकर काफी विवाद रहा है, जिसका समर्थन करने वालों का तर्क है कि इंटरनेट के बाहर रहने वाले लाखों लोगों को इससे निःशुल्क जोड़ा जा सकता है। वहीं free basics के आलोचकों का तर्क है कि free basics net neutrality के सिद्धांत के ठीक उलट है। ऐसे में TRAI का यह फैसला Facebook और Airtel Zero दोनों के लिए बड़े झटके से कम नहीं है।